पॉप्यूलर एक्ट्रिस मंदिरा बेदी के पती राजकौशल का 30 जून को निधन हो गया। दिल का दौरा पढ़ने से उन्होंने दम दोड़ दिया। सोशल मीडिया पर राजकौशल की एंतिम विदाई की कई फोटोज और विडियोस वारल हुए। मंदिरा ने भी अपने पती राजकी अर्थी को कंधा दिया। मंदिरा के करियर की बात करें तो वो काफी उतार चड़ाव भरा रहा है। मंदिरा वेदी वैसे तो विग्यापन की दुनिया में काम करना जाती थी पर शायद किस्मत को उन्हें टीवी की दुनिया में ले जाना था। तब ही तो ना चाहते हुए भी उनके लिए टीवी का रास्ता खुलता गया। और जिस टीवी को पसंद नहीं करती थी मंदिरा वही पर एक टीवी शो ने रातो रात उन्हें घर घर में स्टार बना दिया। इंडस्ट्री में मंदिरा ने बहुत उतार चड़ाव भी देखे हैं। 1994 में टीवी धारवाह एक शांती एक औरत की कहानी ने मंदिरा को घर घर में पहचान दिलाई। और फिर यहां से मंदिरा टीवी की दुनिया में चाह गई। खुद मंदिरा ने एक इंटरव्यू में कहा था कि इस शो ने उने एक मजबूत स्त्री बनाने में मदद की। कमीज में। लेकिन डारेक्टर को पता नहीं क्यों लगता था कि मैं इस रोल के लिए बिल्कुल फिट हूँ। हाला कि बाद में मंदिरा इसके लिए रासी हो गई। और ये शो इतना बड़ा हिट हुआ। इसके बाद मंदिरा कई टेलिविशन शोस का हिस्सा बनी और फिर रिलीज हुई दलवाले दुलहनिया ले जाएंगे जसमें मंदिरा ने शारु खान के साथ स्क्रीन शेयर की। मंदिरा क्रिकेट से भी जुड़ी और क्रिकेट वर्ल्ड कप के दौरान बत और होस्ट नजर आई तो IPL में भी शुरुवाते दिनों में उनका सिक का खूप चला। मंदिरा फिटनेस पर भी काफी ध्यान देती हैं और सोशल मीडिया पर अकसर अपने फिटनेस वीडियोज शेयर करती हैं। अभी नए आक्टिंग के अलावा मंदिरा फैशन डिजाइनर, मॉडल और टीवी प्रेजेंटर भी हैं। मंदिरा के इस जौनी पर आपकी क्या राय हैं। बताईए हमें comment section में and also do like, follow and subscribe to Tele Masala on Facebook, Instagram and YouTube.